हाँ, ये तो मैं मानता हूँ कि इस बार मुद्दे भी रहे और चुनावी घोषणा पत्र भी महत्वपूर्ण रहा।
मतगणना के दिन आपकी कैसे तैयारी की? आपके लोग तो वहाँ रहेंगे, लेकिन आप स्वयं भी वहाँ मौजूद रहेंगे।
जो लोग बड़ी बड़ी बात कर रहे थे, जब हमारा घोषणा पत्र आया, मैं जैसे पहले कहता था हमारा एटम बम फूटेगा, और फूटा, कि हड़बड़ा गए कांग्रेसी लोग।
सभी प्रत्याशी अलग अलग तरीके से भगवान के दरबार में जा रहे हैं, कोई कहीं मत्था टेकने जा रहा है, लेकिन आप पहले जब से मतदान हुआ उसके बाद से लगातार यही हैं, अपने क्षेत्र में सक्रिय हैं, तो आप कहीं नहीं गए दर्शन करने। एग्जिट पोल आ चुका है और एग्जिट पोल को लेकर के तरह तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं, लेकिन असलियत तो तीन दिसंबर की शाम तक पता चलेगी कि किसकी सरकार बन रही है और कौन बहुमत में आ रहा है। लेकिन एग्जिट पोल को लेकर के हमारे सांसद जी का क्या सोचना है जानते हैं। भैया, एग्जिट पोल के बारे में क्या सोच रहे हैं आप, जिस तरीके से सर्वे आए हैं?
देखिए, अपना उसका आकलन होगा एग्जिट पोल वालों का, और एग्जिट पोल ठीक है, संभावनाएं व्यक्त की जा रही है, उसमें चर्चा प्रतिचर्चा होते रहती है और लोग अपने अपने तरीके से उसमें कयास लगाते हैं, लेकिन एक्चुअल जो ज़मीनी हकीकत है उससे परे होता है। ये ज़मीनी हकीकत ये है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार छत्तीसगढ़ में बन रही है और हम दूसरे प्रदेश की बात नहीं करते, हम तो अपने प्रदेश में जहां भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं ने मेहनत की है, जनता का आशीर्वाद हमें मिला है और बहुत सारे जो काले कारनामे इस कांग्रेस सरकार ने किया है उसके विरोध में जनता भारतीय जनता पार्टी को मतदान की है और उसका प्रतिफल तीन तारीख को दिखेगा। ये मैं सभी सुनने वालों से कहना चाहता हूँ कि आप लोग जिस तरह ये बातें हो रही है उससे लगभग अपने आप को बचा के रखें। ठीक है, अपनी अपनी भावनाएं सब व्यक्त करते हैं।
जिस तरीके से पिछले चुनाव के मुकाबले इस बार भाजपा के जो सीटों की बढ़ोतरी दिखाई जा रही है, वो उसके पीछे का क्या कारण? क्योंकि आप घोषणा पत्र समिति में भी रहे हैं तो घोषणाएं कई बार चर्चा भी हो चुकी है कि बहुत दो तीन घोषणाएं ऐसी रही कि जो काफ़ी लोगों के मन तक पहुंची, तो क्या मानते हैं कि अगर सीटें बढ़ रही हैं तो उसके पीछे का बड़ा रीज़न सबसे बड़ा क्या मान रहे हैं?
हाँ, ये तो मैं मानता हूँ कि इस बार मुद्दे भी रहे और चुनावी घोषणा पत्र भी महत्वपूर्ण रहा, क्योंकि लोगों के मन में चुनावी घोषणा पत्र के प्रति जो एक उत्साह दिख रहा था, लोग आतुरता से घोषणा पत्र का इंतज़ार कर रहे थे। इससे प्रमाणित होता है कि कौन पार्टी क्या देने वाली है और किसके ऊपर वो विश्वास करे।
कांग्रेस पार्टी ने पिछले समय बहुत सारी घोषणाएं की, लेकिन चंद घोषणाओं के अलावा उन्होंने पूरी तरह से घोषणा पत्र में जो दिए थे उसमें काम उन्होंने नहीं किया। सबको के साथ छलावा किया, धोखा दिए, झूठ बोले, सारे चीज़ किए। और उसके विपरीत भारतीय जनता पार्टी के मन में जो बात होती है कि हम जो कहते हैं वो करते हैं, और ये विश्वास लोगों के मन में बना, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र का इंतज़ार बेसब्री से लोग कर रहे थे। उसके पीछे कारण भी था कि हम लगभग सभी विधानसभा को टच किए, जाके वहाँ के लोगों की भावनाएं जानी, हर स्तर के लोगों की भावनाएं जानी, और उसके कारण एक भरोसा, एक विश्वास भारतीय जनता पार्टी के ऊपर बना। ये भी बात सत्य है कि भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वो करती है, कांग्रेस जो कहती है वो नहीं करती। ये लोग अब समझने लगे हैं, जानने लगे हैं।
जी।
इसलिए घोषणा पत्र भी एक महत्वपूर्ण कड़ी रही। और ये हड़बड़ा गए हमारा घोषणा पत्र देख के। जो लोग बड़ी बड़ी बात कर रहे थे, जब हमारा घोषणा पत्र आया, मैं जैसे पहले कहता था हमारा एटम बम फूटेगा, और फूटा, कि हड़बड़ा गए कांग्रेसी लोग और कुछ भी अनर्गल फिर घोषणाएं करने लगे, और तो उस पर विश्वास लोगों ने नहीं किया।
जिस तरीके से अब चुनाव हो गया, अब मतगणना का मात्र अभी कुछ घंटे कह सकते हैं हम आज के अगर देखें तो, तो सभी प्रत्याशी अलग अलग तरीके से भगवान के दरबार में जा रहे हैं, कोई कहीं मत्था टेकने जा रहा है, लेकिन आप पहले जब से मतदान हुआ उसके बाद से लगातार यही हैं, अपने क्षेत्र में सक्रिय हैं, तो आप कहीं नहीं गए दर्शन करने?
<laughs> हमारी जनता जनार्दन देवतुल्य है और सबसे पहले पूजा तो हम उसी की करें जिनके पास हमने हाथ जोड़कर निवेदन करने गए। और बाकी मेरा रूटीन है, मैं तो मंदिरों में जाता हूँ, मस्जिदों में भी जाता हूँ, मैं गुरुद्वारे में भी जाता हूँ। अभी जब गुरु नानक जयंती पार हुई तो गिरजाघर में भी जाता हूँ और सब लोग मिलते हैं। अभी ईसाई भाई लोग आए थे, एक बड़ा जलसा पिछले साल भी मैं उसमें था, उसमें एक महारैली निकलने वाली है पाँच तारीख को, उसके लिए आमंत्रित करने आए थे। तो सबके साथ मेरा भाव रहता है और हम लोग यहीं अपनी खुशियाँ मनाएं। ठीक है, भगवान के सामने कोई महाकाल जा रहा है, कोई कामाख्या देवी जा रही है, मैं भी, मेरी भी श्रद्धा सबसे है, मगर समय बेसमय वहाँ भी जाते रहता हूँ। मगर आज परिस्थितियाँ जो है, मैं ये नहीं कहता कि मैं नहीं जाता, मगर मेरी भावनाएं यहाँ के मंदिर में और यहाँ के जो हमारे लोग हैं जिनसे मिलना आ, भी आवश्यक है, उनसे मिलकर मैं अपनी सारी खुशियाँ बांटते रहता हूँ और साधारण ज़िंदगी जीना ही मेरा हमेशा से लक्ष्य रहा है और उसी रूप में मैं अपने आप को अभी भी उसी रूटीन में मैं चल रहा हूँ।
मतगणना के दिन आपकी कैसे तैयारी की? आपके लोग तो वहाँ रहेंगे लेकिन आप स्वयं भी वहाँ मौजूद रहेंगे।
हाँ, वो तो व्यवस्था है, सभी टेबल में हमारे एजेंट रहेंगे, पास बनकर तैयार हो गया है और जो लोग हमारे साथी आएंगे हम लोग एक साथ बैठेंगे कहीं। मैं तो एक राउंड मार के लोगों से मिलने बाहर आ जाऊंगा और लगभग बीस
अठारह राउंड का है,
बीस बीस या अट्ठारह राउंड है, क्योंकि दो सौ छियालीस बूथ है, चौदह टेबल बने हैं, उस आधार में लगभग अट्ठारह राउंड होता है, अट्ठारह साढ़े अट्ठारह राउंड ऐसा कुछ होगा। तो हम लोग पूरी तरह से आश्वस्त हैं और कल हमने समीक्षा बैठक भी की, बहुत उत्साह था हमारे साथियों के, हमारी बहनें भी थी, युवा साथी भी थे, बुजुर्ग थे, बड़े उत्साह है और निश्चित रूप से हम चुनाव जीतेंगे पाटन में।
तो ये थे सांसद Vijay Baghel और जिस तरीके से घोषणा पत्र समिति की घोषणाओं को लेकर के जो उत्साह मतदाताओं में देखा गया और उसका कहीं ना कहीं नतीजा ये रहा कि महिलाओं का वोटिंग परसेंट पूरे छत्तीसगढ़ में बढ़ा है। तो कहीं ना कहीं ये एक इंडिकेट करता है कि इस बार सरकार बदलेगी या नहीं बदलेगी, यह पूरे मतदाताओं ने अपने मतपेटी में बंद कर दिया अपना मत दे करके। लेकिन इंतजार सबको रहेगा क्योंकि एग्जिट पोल आने के बाद चर्चाओं का बाजार काफ़ी गर्म है, पर फिर भी लोगों को जो भरोसा है वो एक्यूरेट जो परिणाम आएंगे तीन दिसंबर की शाम को उस पर है। कोमल धनेसर, IBC24 Bhilai.